सभी का मेरे वीडियो में स्वागत है और आज के वीडियो में manrega met के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है। Manrega met को अब देनी होगी लिखित परीक्षा। जी हाँ, सभी manrega met जो नियुक्त हुई हैं उनकी लिखित परीक्षा होगी। पूरी जानकारी देख लीजिए। यहाँ पर आपको बता दें कि लखनऊ से जानकारी है कि ग्राम विकास विभाग मनरेगा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना में महिलाओं को कार्य देने के साथ उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जा रहा है। प्रदेश में करीब चौवालीस हजार महिलाओं को अब तक महिला मेट के रूप में जोड़ा जा चुका है। उन्हें विशेष प्रशिक्षण दिलाकर लिखित परीक्षा कराने को तैयारी है ताकि वे पुरुषों की तरह मेट के पद पर पदोन्नत हो सकें। प्रशिक्षण के दौरान महिलाओं को मानदेय भी मिलेगा। जी हाँ, पहले जो मेट बन चुकी हैं पहले उनकी ट्रेनिंग, विशेष ट्रेनिंग करवाई जाएगी और वहाँ पर ट्रेनिंग के साथ साथ उनको मानदेय भी दिया जाएगा। कितना मिलेगा पूरा जो है आप देख लीजिए। गांवों में मनरेगा से महिलाओं को सशक्त बनाने की मुहिम तेज हुई है। वैसे तो इस योजना में श्रमिक के रूप में महिलाएं लंबे समय से कार्यरत हैं, लेकिन 8 मार्च को ग्राम्य विकास विभाग ने मेट के 50% पदों पर महिलाओं को रखने का आदेश दिया। उन्हें तीन साल तक इस पद पर रहने का मौका मिलेगा। फिर से अच्छे से समझ लीजिए, मेट की नौकरी केवल तीन साल तक की है और इसके बाद उनकी नौकरी आगे क्या होगी तभी जानकारी मिलेगी तीन साल के बाद। इस पद पर रहने का मौका तीन साल तक है। असल में अट्ठावन हजार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतों में वर्ष भर मनरेगा का कार्य चलता ही रहता है। उनमें से करीब साठ प्रतिशत कार्य ऐसे होते हैं जिनमें पचास से अधिक मजदूर लगते हैं। इतने मजदूरों पर एक मेट रखा जाता है। अब तक करीब चवालीस हजार महिलाओं को मेट के रूप में जोड़ा जा चुका है। इन महिलाओं को विभाग अब विशेष प्रशिक्षण दिलाएगा। जहां पर कार्य चल रहा है वहां उन्हें जाकर मेट के कामकाज की बारीकियां सीखनी होंगी। यह प्रशिक्षण ऑन जॉब यानी कि महिलाओं को छः हजार रुपये प्रति माह भुगतान भी दिया जाएगा। यानी कि जब आप प्रशिक्षण लेंगी, ट्रेनिंग लेंगी, साथ में आपको छः हज़ार रुपये का वेतन भी मिलेगा। प्रशिक्षण साठ दिन चलेगा यानी कि दो महीना। इसके बाद उनकी विकासखंड स्तर पर लिखित परीक्षा कराई जाएगी। इम्तिहान में मेट के कामकाज से जुड़े सवाल पूछे जाएंगे जो कि ट्रेनिंग में सीखे होंगे। ज्ञात हो कि महिला मेट के रूप में वैसे तो आठवीं पास होना जरूरी है, लेकिन अधिकांश महिलाएं इंटर उत्तीर्ण और उच्च शिक्षित हैं। लिखित परीक्षा में जो महिलाएं उत्तीर्ण हो जाएंगी उन्हें अर्धकुशल श्रमिक के रूप में कार्य मिलेगा। वहीं जो असफल हो जाएंगी यानी कि फेल हो जाएंगी उन्हें फिर से 40 दिन का विशेष प्रशिक्षण दिलाया जाएगा। दोबारा प्रशिक्षण के बाद फिर लिखित परीक्षा होगी और इसमें अनुत्तीर्ण होने वाली महिलाएं अगर इसमें पास हो गई दोबारा तो ठीक है, और दोबारा भी अगर आप फेल हो गई, अनुत्तीर्ण हो गई तो फिर उन महिलाओं को।
दोबारा तीसरा मौका नहीं मिलेगा। असफल होने वाली महिलाएं श्रमिक के रूप में मनरेगा में कार्य कर सकती हैं। यानी कि अगर आप दोनों बार परीक्षा फेल हो जाती हैं तो फिर श्रमिक के रूप में आप मनरेगा में कार्य करेंगी, मेट के रूप में नहीं करेंगी। तो मेट बनने के लिए आपको ये परीक्षा पास करनी बहुत ज़रूरी है। लेकिन मेट बने रहने के लिए उन्हें यह दक्षता दिखानी होगी, यानी कि पेपर पास करना होगा। मनरेगा के अपर आयुक्त योगेश कुमार ने बताया कि लोक निर्माण विभाग के 18 जोन में दी जा रही अर्धकुशल मजदूरी की तर्ज पर महिलाओं को भुगतान मिलेगा। उन्होंने बताया कि महिलाओं की लिखित परीक्षा और प्रशिक्षण के लिए योजना बनाई जा रही है। जल्द ही इस संबंध में आदेश निर्गत किए जाएंगे। चूँकि manrega met में जो मेट है उसको काफ़ी लिखा पढ़ी का काम करना होता है और अभी वो कागज़ों पर करेगी, फिर आगे चल के कंप्यूटर पर भी करना होगा, तो ऐसे में महिलाओं को योग्य होना बहुत ही ज़रूरी है। इसीलिए जो है manrega met की जो है विशेष ट्रेनिंग दिला करके उनकी लिखित परीक्षा ली जाएगी ताकि उनकी योग्यता, उनकी दक्षता देखी जा सके और जो योग्य महिलाएं होंगी परीक्षा पास कर लेंगी, वही आगे उनका प्रमोशन होगा, पदोन्नत होंगी। मेट बने रहने के लिए आपको ये परीक्षा पास करनी बहुत ज़रूरी है और अगर आप नहीं पास कर पाती हैं दोबारा से फिर आपकी ट्रेनिंग कराई जाएगी और फिर आपको पेपर देने का मौका मिलेगा। लेकिन दूसरी बार में आपको हर हाल में पास करना ही है। अगर नहीं पास कर पाती हैं तो तीसरी बार आपको मौका नहीं मिलेगा और आप मेट भी नहीं बन पाएंगी। आप मनरेगा में मजदूर के तौर पे काम कर सकती हैं, लेकिन फिर मेट बने रहने के लिए पेपर को पास करना बहुत ज़रूरी होगा। तो यहाँ पर जो साठ दिन की ट्रेनिंग होगी वहाँ पर आपको छः हज़ार रुपये मानदेय भी मिलने वाला है। और चूँकि ये न्यूज़पेपर में जानकारी निकली थी तो मैंने आप सबके लिए वीडियो बनाकर बता दी है। अधिक जानकारी के लिए आप अपने ब्लॉक में भी संपर्क कर सकते हैं, जानकारी कर सकते हैं, अपने प्रधान से पूछ सकते हैं, उनसे जानकारी कर सकते हैं ताकि आपको अधिक से अधिक manrega met के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए वीडियो पूरा देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।